Hello everyone, welcome to my channel. अगर आपके घर में भी छोटे बच्चे हैं और आप परेशान हो जाते हैं ठंड के आते ही उनकी हेल्थ को लेकर के, तो घबराइए मत, मैं कुछ ऐसे टिप्स आपको बताने जा रही हूँ जो बच्चों को लगी सर्दी या ठंड से भी बचाव रखेंगे। इसके अलावा ये बच्चों के सर्दी खांसी जुकाम को भी ठीक करने में हेल्पफुल रहेंगे। सो गाइस, सबसे पहले तो हमने इसी बात का ध्यान रखना है कि जैसे ही सर्दियाँ शुरू हो जाती हैं तो उससे पहले हमने बच्चों को ऐसे कपड़े पहनाने शुरू कर देने चाहिए जो उनके शरीर को अच्छे से कवर कर सकते हों। इसके अलावा बच्चों को गर्म पानी से नहलाना शुरू कर देना चाहिए और नहलाने के तुरंत बाद बच्चों को बाथरूम के अंदर ही पूरे कपड़े पहना करके ही बाहर लेके आएँ, यानी कि बच्चों को हवा नहीं लगनी चाहिए। फ्रूट्स, जूस या ड्राई फ्रूट्स ये बच्चों की डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए क्योंकि इनसे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। खासकर बादाम और अखरोट आप बच्चों की डाइट में ऐड करना ज़रूर स्टार्ट कर दीजिए। इसके अलावा गुड़, लहसुन और अदरक ये गर्म तासीर की चीज़ें होती हैं, ये भी अगर आप बच्चों को खिलाते हैं तो इससे ठंड से बचाव तो रहता ही है, साथ में बच्चों की इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग होती है। बच्चों के दूध में चीनी की जगह गुड़ ऐड करना आप शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा सूप, जूस या गुनगुना पानी यानी कि लिक्विड का इंटेक कराना बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फिर भी अगर बच्चों के शरीर में सर्दी के सिम्टम्स आते हैं तो आपने बच्चों की चेस्ट और कमर पर विक्स वेपोरब अप्लाई करनी है। इसके अलावा दिन में दो बार गर्म पानी से सिकाई करने से और अदरक के रस के अंदर शहद को मिला करके छः महीने से ऊपर की एज के बच्चों को अगर आप देते हैं तो ये उनके लिए फ़ायदेमंद रहता है और सर्दी खांसी से राहत मिलती है।
इसके अलावा दो चम्मच सरसों के तेल में दो लहसुन की कली, दो लौंग और दो चुटकी अजवाइन डालकर थोड़ा भून लें और इसके बाद बच्चों की छाती और कमर पर इसे अप्लाई करें।
जबकि नवजात बच्चों को एक छोटे और बंद बाथरूम में भाप देना फ़ायदेमंद रहता है।